नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, हम लोग Bihar SSC में अब तक पूछे गए सभी प्रश्नों के आधार पर सब्जेक्ट वाइज GK GS की सटीक एवं शानदार स्टडी कर रहे हैं, साथ में करंट अफेयर के भी स्टडी कर रहे हैं। अभी तक हम लोग सब्जेक्ट वाइज हिस्ट्री का पूरी सब जो है क्वेश्चन समाप्त कर चुके हैं। हिस्ट्री में आपका प्राचीन भारत का इतिहास, मध्यकालीन भारत का इतिहास और आधुनिक भारत का इतिहास और विश्व का इतिहास ये समाप्त हो चुका है, है ना। कला एवं संस्कृति ये भी समाप्त हो चुका है। भारतीय राज्य व्यवस्था एवं संविधान यानी कि पॉलिटी का भी हम लोग स्टडी कर चुके हैं। भूगोल में भौतिक भूगोल, भारत का भूगोल और विश्व का भूगोल का स्टडी कर चुके हैं, है ना। अर्थशास्त्र का भी किया हुआ है और फिजिक्स केमिस्ट्री का भी स्टडी कर चुके हैं। जो लोग भी नहीं देखे वो प्ले लिस्ट में जाकर जरूर देख लें। इन दसों सब्जेक्ट का जितने भी अति महत्वपूर्ण प्रश्न होता है, साथ में पूरी V V I extra face के साथ बताया गया है, जो कि आपके परीक्षा में आने की पूरी संभावना है, ठीक है। तो आज से हम लोग जीव विज्ञान यानी कि बायोलॉजी से सभी अति महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे, ठीक है। तो और आगे आपका सिलेबस में क्या-क्या है, किस किस सब्जेक्ट से पूछा जाता है वो भी देख लीजिए, है ना। कंप्यूटर एवं सूचना प्रौद्योगिकी, है ना, कंप्यूटर एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, आविष्कार एवं आविष्कारक से पूछा जाता है। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी यानी साइंस एंड टेक्नोलॉजी, पुरस्कार एवं सम्मान, पुस्तक एवं लेखक, महत्वपूर्ण दशक, वर्ष एवं दिवस, फिर संयुक्त राष्ट्र संघ, अन्य अंतर्राष्ट्रीय संघ या राष्ट्रीय संघ, जैसे कि यूएनओ होता है, वो सब जितने भी अति महत्वपूर्ण संगठन है वो सबसे क्वेश्चन आता है। स्पोर्ट्स से आता है, खेलकूद से, राष्ट्रीय घटनाएं, अंतर्राष्ट्रीय घटनाएं, विविध और बिहार का सामान्य ज्ञान, ये सभी सब्जेक्ट का बारी बारी से अध्ययन करेंगे। जहाँ तक कि है हम लोग अभी तक है ना दस सब्जेक्ट यानी कि रसायन विज्ञान तक यानी फिजिक्स केमिस्ट्री तक स्टडी कर चुके हैं। आज से हम लोग बायोलॉजी के ग्यारह नंबर ग्यारह है ना, ग्यारह नंबर में आता है बायोलॉजी, इसकी स्टडी शुरुआत करते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी कृमि त्वचा को पार कर आंतों में प्रवेश कर जाती है, ठीक है। इसमें से पूछा है कौन सी कृमि त्वचा को, कौन सा कृमि त्वचा को पार कर आंतों में प्रवेश कर जाती है, ठीक है। तो ये है फीता कृमि, इसका करेक्ट आंसर है फीता कृमि, ठीक है। देखिए फीता कृमि, कृमि जो है वो चपटे कृमि का एक वर्ग है, ठीक है। आप पढ़े होंगे कि जंतु वर्गीकरण में जीवों को संघ में बांटा गया है, ठीक है। मतलब कौन सा जंतु किस संघ में आता है, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। तो आपको बता दें कि देखिए जंतु वर्गीकरण में जीवों को संघ यानी फाइलम में बांटा गया है, है ना। आप कौन कौन सा संघ है, जैसे देखिए इसमें टोटल कितना दस संघ में बांटा गया है, ठीक है। जिसमें आपका है प्रोटोजोआ, पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा, प्लेटी हेलमेंथीज, अस्केलेमिन्थीज, एनिलेडा, ऑर्थोपोडा संघ, मोलस्का संघ, और है आपका इकाइनोडर्मेटा संघ और कोर्डेटा संघ, ठीक है। अब इसमें से क्वेश्चन आता है जैसे कि ये जो प्रोटोजोआ है ये एक कोशिकीय प्राणी है, ठीक है। प्रोटोजोआ एक कोशिकीय प्राणी है, बाकी जो है ये सब, ये सब क्या बहुकोशिकीय प्राणी है, ठीक है। तो ये चीज़ें ध्यान रखना है। अब प्रोटोजोआ के अंतर्गत ही आता है जैसे अमीबा, पैरामीशियम और युगलिना, ये सब क्या प्रोटोजोआ संघ के अंतर्गत आता है। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि अमीबा किस संघ के जीव है, तो अमीबा क्या है, प्रोटोजोआ संघ में आता है, ठीक है। प्रोटोजोआ संघ में अमीबा आता है, ठीक है ना। अमीबा, पैरामीशियम, युगलिना। और पोरीफेरा के अंतर्गत आता है साइकन, स्पंजिला और हाइलोनेमा, ठीक है, हाइलोनेमा, ये सब पोरीफेरा संघ में आता है, ठीक है। और रही बात सिलेंट्रेटा, सिलेंट्रेटा संघ के जीव है, जैसे हाइड्रा जो है ये सिलेंट्रेटा में आता है ना, हाइड्रा, मूंगा, जेलीफिश, ये सब सिलेंट्रेटा संघ के जीव जंतु है, ठीक है। और प्लेटे हेलमेंथीज जो है, है ना, चौथे नंबर पर प्लेटे हेलमेंथीज के अंतर्गत ही आता है फीता कृमि, केसिओला और प्लेनेरिया। तो जो ये जो फीता कृमि है ये किस संघ के जीव है, तो ये प्लेटे हेलमेंथीज संघ के जीव है ना, फीता कृमि प्लेटे हेलमेंथीज संघ का जंतु है, ठीक है। तो ये भी सारी चीज़ें ध्यान रखना है। अब एनिलिडा संघ की बात है, है ना, एनिलिडा से पहले क्या अस्केल, अस्केलेमिन्थीज है ना, अस्केलेमिन्थीज में आता है जैसे एस्केरिस और बुचेरिया, अस्केरिस और बुचेरिया जो है ये सब आता है अस्केलेमिन्थीज संघ में आता है, ठीक है, अस्केलेमिन्थीज संघ में आता है। और जोंक, केंचुआ और नेरिस, तो जोंक, केंचुआ ये सब एनिलिडा संघ के जीव हैं, ठीक है, जोंक और केंचुआ एनिलिडा संघ में आता है, ठीक है। अब ऑर्थोपोडा जो है, ऑर्थोपोडा में जैसे जितने भी अथी है कीट है, यानी कि बिच्छू, मकड़ी और झींगा, केकड़ा, मधुमक्खी, कॉकरोच, ये सब ऑर्थोपोडा संघ में आता है, ठीक है। जितने भी कीट प्राणी है, कीड़े मकोड़े, यानी कि बिच्छू, मकड़ी, है ना, केकड़ा, मधुमक्खी, कॉकरोच, ये सब ऑर्थोपोडा संघ में आता है, ठीक है। और जीव जगत का जो जंतु जगत का सबसे बड़ा संघ कौन सा है, तो ये ऑर्थोपोडा संघ ही है, ठीक है। डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है कि जंतु जगत का सबसे बड़ा जो संघ है वो कौन सा है, तो ऑर्थो, ऑर्थोपोडा संघ है, ठीक है। अच्छा, ऑक्टोपस जो है प्राणी, ऑक्टोपस जंतु जो है जीव, ये किस संघ में आता है, तो ऑक्टोपस आता है मोलस्का में, ठीक है। मोलस्का में, मोलस्का संघ में आता है ऑक्टोपस, सीपिया, घोंघा, ये सब मोलस्का संघ के जीव हैं, ठीक है। ऑक्टोपस, सीपिया और घोंघा ये मोलस्का संघ के जीव है। और इकाइनोडर्मेटा है ना, इकाइनोडर्मेटा के अंतर्गत आता है तारा मछली, ब्रिटल स्टार और समुद्री खीरा, ये सब क्या है आता है इकाइनोडर्मेटा संघ के अंतर्गत आता है। एक क्वेश्चन आता है कि पूर्णतः जलीय संघ कौन सा है, पूर्णतः जलीय संघ यही है इकाइनोडर्मेटा, जिसके अंतर्गत आता है तारा मछली, स्टार फिश जिसे कहते हैं, ब्रिटल स्टार, समुद्री खीरा, ये सब इकाइनोडर्मेटा के अंतर्गत आता है। अब कोरडेटा संघ आ गया है ना, तो कोरडेटा संघ के अंतर्गत आता है मत्स्य, उभयचर वर्ग, सरीसृप, पक्षी, स्तनधारी, ये सब कोरडेटा संघ में आता है, ठीक है। फिर से समझिए, कोरडेटा संघ में मछली, जितने मछली जो है मत्स्य, उभयचर वर्ग, सरीसृप जैसे कि सांप, छिपकली सरीसृप में होता है, और पक्षी और स्तनधारी ये कोरडेटा संघ में आता है, ठीक है। तो ये सारे चीज़ें ध्यान रखना, ठीक है।
और एक दो क्वेश्चन और यहाँ पर रिवीजन कर लीजिए, जैसे कि जीव विज्ञान की क्वेश्चन है तो जीव विज्ञान का अगर जनक पूछ लिया जाए कि जीव विज्ञान का जनक कौन है, पिता कौन है, तो वो कौन है, अरस्तु है। देखिए अरस्तु से याद रखना है तीन क्वेश्चन, ठीक है। जैसे जीव विज्ञान का जनक पूछे, या जंतु विज्ञान का जनक, या तो राजनीति विज्ञान का जनक, ये तीनों का है अरस्तु, ठीक है। जीव विज्ञान का जनक, जंतु विज्ञान का जनक और राजनीति विज्ञान का जनक कौन है, अरस्तु है। और वनस्पति विज्ञान का जनक पूछे तो वो है थियोफ्रेस्टस, वनस्पति विज्ञान के जनक है थियोफ्रेस्टस है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक सामान्य वयस्क पुरुष में होता है, तो एक सामान्य वयस्क पुरुष में क्या होता है, कितना होता है, ठीक है ना, दस ग्राम हीमोग्लोबिन प्रति 100 ग्राम खून, या तो 14 ग्राम हीमोग्लोबिन प्रति 100 ग्राम खून, या तो 18 ग्राम हीमोग्लोबिन प्रति 100 ग्राम खून, या तो 24 ग्राम हीमोग्लोबिन प्रति 100 ग्राम खून, ठीक है। तो इसमें से कितना होता है एक वयस्क मनुष्य में, ठीक है। तो ये पूछा गया है, तो एक वयस्क मनुष्य में होता है 14 ग्राम हीमोग्लोबिन प्रति 100 ग्राम खून होता है, ठीक है, याद रखना है, 14 ग्राम हीमोग्लोबिन प्रति 100 ग्राम खून होता है, ठीक है। और जो हीमोग्लोबिन है, हीमोग्लोबिन के कारण ही खून का रंग लाल होता है, ठीक है, याद रखना है, हीमोग्लोबिन के कारण ही खून का रंग लाल होता है। और एक क्वेश्चन आता है ना कि रक्त में ऑक्सीजन का परिवहन कौन करता है, तो हीमोग्लोबिन आंसर ऑप्शन में रहे तो हीमोग्लोबिन आप आंसर कर सकते हैं ना, रक्त में ऑक्सीजन का परिवहन हीमोग्लोबिन ही करता है, ठीक है। और अगर ऑप्शन में ये भी रहता है कभी आरबीसी, तो आरबीसी में ही ये उपस्थित रहता है हीमोग्लोबिन प्रोटीन, ठीक है। तो आरबीसी अगर रहे और हीमोग्लोबिन नहीं रहे कि रक्त में ऑक्सीजन का परिवहन कौन करता है, तो आरबीसी रहे तो आरबीसी आंसर होता है, ठीक है। आरबीसी रक्त में ऑक्सीजन का परिवहन करता है और आरबीसी में रहता है ये हीमोग्लोबिन, तो हीमोग्लोबिन ही रक्त का जो है रक्त में शरीर में पूरी जगह ऑक्सीजन को पहुंचाता है हीमोग्लोबिन, ठीक है। अब रक्त के बारे में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो सभी यहाँ पर देखते हैं, ठीक है। जैसे रक्त क्या है, एक तरल संयोजी ऊतक है, ठीक है। रक्त एक तरल संयोजी ऊतक है जिसका पीएच मान कितना है, 7.4 है, यानी कि ये क्षारीय है, ठीक है। अब हीमोग्लोबिन में कौन सा तत्व पाया जाता है, तो हीमोग्लोबिन में लोहा पाया जाता है ना, आयरन एफ ई फेरस, ठीक है। हीमोग्लोबिन में कौन सा तत्व पाया जाता है, तो लोहा पाया जाता है, ठीक, याद रखना है। ऑक्सीजन का परिवहन कौन सा प्रोटीन करता है पूछे तो हीमोग्लोबिन हो जाएगा, ठीक है। और ऑक्सीजन का जो है वो परिवहन आरबीसी करता है, आरबीसी में हीमोग्लोबिन प्रोटीन पाया जाता है, ठीक है। अच्छा, रक्त समूह की खोज किसने किया था, तो लैंडस्टीनर ने किया था। रक्त समूह की खोज पूछे तो लैंडस्टीनर। एक है रक्त परिसंचरण, तो रक्त परिसंचरण की खोज किसने किया, तो ये किया था विलियम हार्वे ने किया था। तो ये याद रहे और कंफ्यूजन ना हो तो इसे याद कैसे रखना है, देखिए रक्त परिसंचरण, परिसंचरण कभी भी रहे रहता है या तो कभी रहेगा परिवहन, है ना, रक्त परिवहन। तो रक्त परिसंचरण को रिलेट कर दीजिए परिवहन से ही, ठीक है। परिवहन जो चलता कहाँ, हाईवे पर, ठीक है। तो ऐसे याद रख लेना, रक्त परिवहन तो हाईवे यानी विलियम हार्वे ने किया था, हाईवे विलियम हाईवे, ऐसे याद कर लीजिए, ठीक है। तो रक्त परिसंचरण की खोज किसने किया? विलियम हाईवे ने किया, ठीक है, याद रहेगा। और रक्त समूह की खोज लैंडस्टीनर ने किया था, ठीक है। अच्छा, एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर में कितना लीटर खून होता है? तो एक स्वस्थ वयस्क मनुष्य के शरीर में जो खून होता है वो 4.5 से 5.7 रहता है, ठीक है, यानी लगभग साढ़े चार से साढ़े पाँच लीटर रहता है, ठीक है। एवरेज पूछे तो पाँच लीटर रहता है, ठीक है, याद रखना है। देखिए शरीर के वजन का सात प्रतिशत खून होता है, ठीक है, शरीर के वजन का सेवन परसेंट रक्त होता है, ठीक है, तो याद रखना है। अच्छा, सामान्य मनुष्य का रक्तचाप कितना होता है? तो एक सौ बीस बाय अस्सी होता है। सामान्य मनुष्य का रक्तचाप जो है कितना होता है? एक सौ बीस बाय अस्सी होता है। और रक्तचाप मापने वाला यंत्र कौन सा है? तो रक्तचाप मापने वाला यंत्र है स्फाइग्नोमैनोमीटर है। स्फाइग्नोमैनोमीटर से रक्तचाप जो है ब्लड प्रेशर मापा जाता है, ठीक है। अच्छा, रक्तचाप को नियंत्रित किस ग्रंथि द्वारा किया जाता है? तो रक्तचाप को नियंत्रित किया जाता है अधिवृक्क ग्रंथि द्वारा, है ना, अधिवृक्क जिसको एड्रिनल ग्रंथि बोलते हैं, ठीक है। तो रक्तचाप को किस ग्रंथि द्वारा नियंत्रित किया जाता है? तो एड्रिनल ग्रंथि द्वारा किया जाता है, ठीक है। तो इतने सारे चीज़ें यहाँ याद रखना है। चलिए नेक्स्ट है, आहार नाल सामान्यतः बड़ा होता है। तो आहार नाल सामान्यतः किस में बड़ा होता है? मांसाहारी में, शाकाहारी में, सर्वाहारी में, कीटभक्षियों में। तो आहार नाल बड़ा होता है सबसे किसमें मालूम? सबसे बड़ा होता है शाकाहारी में। आहार नाल शाकाहारी में सबसे बड़ा होता है, क्योंकि देखिए शाकाहारी जीव जो है वो क्या पेड़ पौधे पर रहता है ना, शाकाहारी जीव जो है वो पेड़ पौधे, घास भूसा ये सब पर जीवित रहता है, ठीक है। तो अगर पेड़ पौधे खाता है तो उस पर क्या है कि पेड़ पौधे में क्या होता है, पादप कोशिका में क्या होता है, पादप में एक कोशिका भित्ति होता है, ठीक है, और कोशिका भित्ति सेल्यूलोज से बना होता है, ठीक है, कोशिका भित्ति सेल्यूलोज से बना होता है। तो वही कोशिका भित्ति जो सेल्यूलोज से बना होता है, तो सेल्यूलोज को पचाने में क्या है, इसकी ज़रूरत होती है उसका आहार नाल बड़ा होना, ठीक है। तो ऐसे ध्यान रखिए कि आहार नाल जो है शाकाहारियों में बड़ा होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, गाय के दूध का रंग पीला किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो गाय के दूध का रंग जो पीला होता है वो किसके कारण होता है? तो कैरी कैरोटीन के कारण होता है ना, कैरोटीन के कारण दूध का रंग पीला होता है, ठीक है। अच्छा, दूध का रंग सफ़ेद किसके कारण होता है? तो केसिन प्रोटीन के कारण दूध का रंग सफ़ेद होता है, ठीक है, याद रखना है। पीला कैरोटीन के कारण, सफ़ेद केसिन, सफ़ेद केसिन के कारण होता है, ठीक है। अच्छा, खट्टे दूध में कौन सा अम्ल पाया जाता है? खट्टे दूध में लैक्टिक अम्ल पाया जाता है। शुद्ध की जो दूध की शुद्धता किससे मापी जाती है? तो लैक्टोमीटर से मापी जाती है। दूध की शुद्धता पूछे या तो दूध का घनत्व किससे मापा जाता है? तो लैक्टोमीटर से ही मापा जाता है, ठीक है। अच्छा, दूध में कौन सा विटामिन नहीं पाया जाता है? तो विटामिन सी नहीं पाया जाता है, ठीक है। देखिए सारे इंपॉर्टेंट अति महत्वपूर्ण प्रश्न आपको बता रहे हैं, सारे क्वेश्चन को आपको नोट कर लेना है।
इससे बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा। अगर दूध से क्वेश्चन पूछा जाएगा तो इससे बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा, इसलिए ध्यान से आप नोट करते जाइएगा और दोबारा वीडियो देखिएगा तो आपको याद भी हो जाएगा, ठीक है। तो दूध में कौन सा विटामिन नहीं पाया जाता है? विटामिन सी नहीं पाया जाता है, ठीक है, दूध में। अच्छा, श्वेत क्रांति का संबंध किससे? तो दूध उत्पादन से है। श्वेत क्रांति बोले या तो ऑपरेशन फ्लड भी इसे कहा जाता है, ठीक है। ऑपरेशन फ्लड का भी संबंध किससे? तो दूध उत्पादन से। श्वेत क्रांति का जनक कौन है? तो श्वेत क्रांति का जनक वर्गीज कुरियन है, ठीक है, ये याद रखना है। अच्छा, दूध एक पायस है, ये ध्यान रखना है। दूध एक क्या है? इमल्सन, यानी कि दूध एक पायस है। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, दूध एक है क्या है? तो पायस है, ठीक है, ध्यान रखना है। अच्छा, राष्ट्रीय दूध दिवस कब मनाया जाता है? तो 26 नवंबर को राष्ट्रीय दूध दिवस मनाया जाता है, ठीक है। अच्छा, 26 नवंबर को एक और इम्पोर्टेंट दिवस मनाया जाता है, वो कौन सा याद है? तो कौन सा है? 26 नवंबर को ही संविधान दिवस मनाया जाता है, ठीक है, ये याद रखना है। अब रही बात रेटोनी रेटिनोल की, ठीक है, तो रेटिनोल क्या है? ये विटामिन ए का रासायनिक नाम है रेटिनोल, ठीक है, और विटामिन बी टू का नाम है ये राइबोफ्लेविन, विटामिन बी टू का नाम है राइबोफ्लेविन, और विटामिन बी वन का नाम है थायमिन, ठीक है, ये याद रखना है, विटामिन बी वन का नाम है थायमिन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बीजों को अच्छी तरह परिरक्षित रखा जा सकता है, यानी कि बीजों को सुरक्षित किस अवस्था में रखा जा सकता है, ठीक है। तो बीजों को रखा जाता है, अब देखिए बीजों को जो रखता है ना, कभी आप सुने होंगे कि किसान कोल्ड स्टोर, ठीक है, तो कोल्ड स्टोर सुनेंगे, कभी आप ये नहीं सुनेंगे किसान हॉट स्टोर, ठीक है। तो कोल्ड स्टोर पहले तो ये ध्यान होता है कोल्ड में ही होगा, ठंडा में होगा, तो ये गर्म वाला आंसर नहीं होगा, ठीक है, सुरक्षित रखने के लिए कोल्ड स्टोर में होगा। तो अब कोल्ड है तो अब इसमें से एक है शुष्क अवस्था, एक है नमी अवस्था में। तो नम अवस्था में नहीं रख नहीं रखेंगे, क्यों? क्योंकि नमी रहेगा तो ख़राब हो जाएगा, ठीक है। नमी के कारण ही तो जैसे कि बीज अंकुरित भी हो जाता है या तो ख़राब हो जाता है, तो उसको क्या है शुष्क अवस्था में रखते हैं, ठीक है। तो ये आप तो कॉमन सेंस है, ये कोई भी चीज़ है नमी में क्या होता है ख़राब हो जाता है, तो ये क्या शुष्क अवस्था में रह गए हैं, ठीक है। ठंडे और शुष्क अवस्था में बीजों को सुरक्षित रखा जाता है, ठीक है। ये क्वेश्चन आता है ना कि जैसे कि बीज के अंकुरन के लिए क्या आवश्यक नहीं है, उसमें ऑप्शन दे देगा आपको तापमान, आर्द्रता, वायु, प्रकाश, ठीक है। तो बीज बीज के अंकुरन के लिए क्या आवश्यक नहीं है? प्रकाश आवश्यक नहीं है। बीज के अंकुरन के लिए आवश्यक है तापमान, आर्द्रता और वायु, ठीक है। तो ये आवश्यक होता है बीज के अंकुरन के लिए, प्रकाश की आवश्यकता नहीं है, लेकिन नमी रहेगा है ना, तो और तापमान यानी कि वायु रहेगा और तापमान, आर्द्रता ये सब रहेगा ना, तो अंकुरित हो जाएगा। प्रकाश अगर नहीं रहेगा तो पर भी अंकुरित हो जाता है। जैसे आप सिंपल घरों में देखते होंगे, जैसे आप चना खाते होंगे तो आप कपड़े में उसे भिंगा कर अगर रख देते हैं तो वो अंकुरित हो जाता है, उसमें प्रकाश की ज़रूरत नहीं भी होती है, फिर भी वो नमी के कारण अंकुरित हो जाता है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखना है, जैसे बीज से आया ना, राष्ट्रीय बीज निगम की स्थापना कब हुआ था? तो उन्नीस में हुआ था, ये याद रखना है ना, राष्ट्रीय बीज निगम की स्थापना उन्नीस में हुआ था। नेक्स्ट है, कि हार्मोन उपयोगी है, तो ये उपयोगी है, ठीक है, इसका आंसर क्या होगा? तो हार्मोन उपयोगी है, है ना। हार्मोन है क्या मालूम? हार्मोन एक जटिल कार्बनिक पदार्थ है जो सजीवों में होने वाली जैव रासायनिक क्रियाओं और वृद्धि एवं विकास, प्रजनन आदि का नियमन तथा नियंत्रण करता है, ठीक है। ये क्या करता है हार्मोन जो जैसे कि शरीर में विकास होना, वृद्धि होना, कोई नाटा रह जाता है, कोई बड़ा होता है, लंबा होता है, और सजीवों में जो भी जैविक रासायनिक क्रिया होती है वो सब का नियमन करता है, है ना, और नियंत्रण करता है कौन? हार्मोन करता है, ठीक है। हार्मोन एक उपापचयी प्रक्रिया हेतु उपयोगी है, है ना, हार्मोन उपापचयी प्रक्रिया हेतु उपयोगी है। इसका आंसर हो जाता है उपापचयी प्रक्रिया हेतु, ठीक है, हार्मोन, ठीक है। अब हार्मोन से कुछ क्वेश्चन याद रखना इंपॉर्टेंट जो कि एग्जाम में पूछे जाने की संभावना है और पूछा जाता है, ठीक है। जैसे कि महिला हार्मोन कौन कौन सा है, तो महिला डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि इनमें से कौन महिला हार्मोन नहीं है, ठीक है। तो महिला हार्मोन है एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन, ठीक है। एस्ट्रोजन याद रखना है, महिला हार्मोन है एस्ट्रोजेन, और एक याद रखना है प्रोजेस्टेरोन, प्रोजेस्टेरोन ये महिला हार्मोन है, ठीक है, प्रोजेस्टेरोन ये महिला हार्मोन है, याद रखना है। और पुरुष हार्मोन कौन सा है? टेस्टोस्टेरोन, ठीक है ना, टेस्टोस्टेरोन याद रखना है, ये है पुरुष हार्मोन टेस्टोस्टेरोन, ठीक है। तो ये चीज़ें याद रखना है हार्मोन में से, ठीक है। अच्छा, एक क्वेश्चन आता है ना कि इंसुलिन हार्मोन का स्राव कहाँ से होता है, कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। इंसुलिन हार्मोन हार्मोन का स्राव कहाँ से होता है? तो अग्नाशय से होता है, ठीक है। और थायरोक्सिन हार्मोन का स्राव कहाँ से होता है? तो थायराइड ग्रंथि से होता है। अच्छा, इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो मधुमेह रोग होता है ना। क्वेश्चन आता है मधुमेह रोग या डायबिटीज जिसको बोलते हैं वो किसके कमी के कारण होता है? तो इंसुलिन की कमी से होता है। इंसुलिन की खोज किसने किया था? बेटिंग एवं बेस्ट ने किया था, ठीक है। और एक क्वेश्चन आता है ना कि गलगंड रोग यानी कि घेंघा रोग जिसको बोलते हैं, तो घेंघा रोग किस हार्मोन की कमी से होता है? तो थायरोक्सिन हार्मोन की कमी से घेंघा रोग होता है। तो ये सारी चीज़ें याद रखना है। नेक्स्ट है कि एक वयस्क के शरीर में रक्त की मात्रा होती है, तो एक वयस्क के शरीर में रक्त की मात्रा कितनी होती है? पाँच से छः लीटर होती है, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर है पाँच से छः लीटर एक वयस्क शरीर में रक्त की मात्रा होती है, ठीक है। देखिए शरीर के जो होता है वजन का कितना, सात प्रतिशत रक्त होता है, ठीक है। रक्त के बारे में पीछे भी हम बताएं और यहाँ पर भी कुछ क्वेश्चन बताते हैं, ठीक है। देखिए शरीर के वजन का सात प्रतिशत रक्त होता है, ठीक है, तो याद रखना है। अच्छा, रक्त का रंग जो है वो लाल किसके कारण होता है? तो हीमोग्लोबिन के कारण होता है, ठीक है। और हीमोग्लोबिन में क्या लोहा पाया जाता है। अच्छा, रक्त का कब्रिस्तान किसे कहा जाता है? तो रक्त का करीब कब्रिस्तान कहा जाता है किसको? प्लीहा को, ठीक है। प्लीहा को ही बोलते हैं तिल्ली या तो स्प्लीन, इंग्लिश में इसको बोलते हैं स्प्लीन, प्लीहा को ही, ठीक है, तो प्लीहा को रक्त का कब्रिस्तान कहा जाता है और रक्त का जो ब्लड बैंक किसे कहा जाता है, तो इसी है ना पीलिहा को ही ब्लड बैंक भी कहा जाता है। ठीक है, याद रखना है। अच्छा, रक्त बनता कहाँ है? तो रक्त बनता है अस्थि मज्जा में। ठीक है, क्वेश्चन ये पूछा जाता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। रक्त कहाँ बनता है? तो अस्थि मज्जा में बनता है। नेक्स्ट है कि पादपों में डैश होता है जबकि पशुओं में यह नहीं होता है। पादपों में क्या होता है और पशुओं में नहीं होता है। ठीक है, तो देखिए पादपों में जो है एक सिंपल चीज़ें याद आपको याद होगा कि जो कोशिका भित्ति जो होता है ना वो क्या है, सिर्फ पादपों में होता है। कोशिका भित्ति, कोशिका भित्ति किसे बोलते हैं? जैसे देखिए जो पेड़ होता है ना उसका जो मोटा छाल होता है ना ऊपर, तो वो कोशिका भित्ति होता है। ठीक है, तो कोशिका भित्ति सिर्फ पादप में ही होता है, यानी कि पौधे पेड़ पौधे में होता है, ये पशुओं में या तो जीव जंतुओं में नहीं होता। ठीक है, तो याद रखना है। तो और जो कोशिका भित्ति होती है वो सेलुलोज की बनी होती है। तो यही बात है कि सेलुलोज पादपों में सेलुलोज होता है, पशुओं में ये नहीं होता है। क्या? तो सेलुलोज। ठीक है, ये याद रखना है। अब स्टोर्च से भी क्वेश्चन आता है, कौन सा, कि पौधों में कार्बोहाइड्रेट किस रूप में संग्रहित रहता है? तो स्टार्च के रूप में संग्रहित रहता है। देखिए पेड़ पौधों में, पादपों में जो भोजन है वो किस रूप में संग्रहित रहता है? तो स्टार्च के रूप में। और मानव में यानी कि जंतुओं में भोजन किस रूप में संग्रहित रहता है? तो ग्लाइकोजन के रूप में रहता है, ये याद रखना है ना। जंतुओं में जो भोजन किस रूप में संग्रहित रहता है? तो ग्लाइकोजन के रूप में संग्रहित रहता है। ठीक है, अच्छा प्रोटीन का निर्माण कहाँ होता है? ठीक है, प्रोटीन का निर्माण कहाँ होता है? राइबोसोम में होता है। ठीक है, प्रोटीन का निर्माण राइबोसोम में होता है। अच्छा, वसा की कमी से क्या होता है? तो वसा की कमी से आपका त्वचा का रूखापन हो जाता है, वजन में कमी होती है और शारीरिक विकास रुक जाती है वसा की कमी से। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। और कुछ चीज़ें याद रखना है, जैसे कि पादप में कोशिका भित्ति होती है, जंतु में नहीं होता है। पादपों में क्लोरोप्लास्ट होता है, जंतुओं में नहीं होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। जल प्रदूषण का कारण है, तो जल प्रदूषण का कारण इसमें से कौन सा है? तो जल प्रदूषण का कारण जैसे कि बाहित मल एवं अन्य अपशिष्ट पदार्थ, ये जल प्रदूषण का कारण है। औद्योगिक अपशिष्ट ये भी है। कृषि से निकलने वाले पदार्थ ये भी जल प्रदूषण का कारण है। इस तरह इसका आंसर हो जाता है इनमें से सभी, ये सभी जल प्रदूषण का कारण है। ठीक है, जल प्रदूषण का कारण ये सब हो गया। अच्छा, जल का शुद्धिकरण करने में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? तो जल का शुद्धिकरण में क्लोरीन गैस का यूज किया जाता है। ठीक है, जल का घनत्व अधिकतम कितना डिग्री सेल्सियस पर होता है? तो चार डिग्री सेल्सियस पर जल का घनत्व अधिकतम होता है और आयतन न्यूनतम होता है। ठीक है, याद रखना है, चार डिग्री सेल्सियस पर ही जल का घनत्व अधिकतम होता है और आयतन न्यूनतम होता है, ये याद रखना है। ठीक है, विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? तो बाईस मार्च को ही विश्व जल दिवस मनाया जाता है, जिस दिन बिहार दिवस मनाया जाता है, है ना। बिहार दिवस कब मनाया जाता है? तो बाईस मार्च को ही बिहार दिवस मनाया जाता है और विश्व जल दिवस भी मनाया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेशम कीट की किस अवस्था में रेशम प्राप्त होता है, ठीक है, तो किस अवस्था में रेशम प्राप्त होता है, तो ये क्वेश्चन दिया हुआ है, काफ़ी कंफ्यूजन वाला ऑप्शन है, ठीक है। रेशम कीट किस अवस्था में रेशम प्राप्त होता है, वयस्क, अंडा, कोकून या तो कैटरपिलर। तो इसको ऐसे समझिए, देखिए रेशम जो कीट है इसका चार अवस्था होती है, ठीक है। पहले क्या होता है, अंडा, ठीक है, अंडा, उसके बाद होता है लार्वा, ठीक है, उसके बाद होता है क्या, प्यूपा अवस्था होता है, और प्यूपा के बाद अवस्था होता है जो लास्ट होता है वो कोकून होता है, ठीक है। अंडा, लार्वा, फिर प्यूपा और कोकून अवस्था, ठीक है। रेशम कीट, रेशम जो होता है निर्माण में ये चार अवस्थाएं होती है, ठीक है। तो ये जो लार्वा है, ठीक है, लार्वा को ही कैटरपिलर कहा जाता है, ठीक है, लार्वा को ही कैटरपिलर कहा जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले जो है रेशम का उत्पादन जो है वो लार्वा से ही होता है, यानी कि कैटरपिलर से अवस्था से ही होता है, ठीक है। और सबसे ज़्यादा यूज जो होता है जिस रेशम का, वो प्यूपा अवस्था से जो प्राप्त होता है सबसे ज़्यादा यूज होता है। और सबसे ज़्यादा होता किसमें, मतलब ज़्यादा मात्रा में रेशम प्राप्त होता है कोकून अवस्था से, ठीक है। तो ये याद रखना है। कैसे समझिए फिर से, लार्वा अवस्था से ही रेशम प्राप्त होना शुरू हो जाता है, फिर प्यूपा अवस्था से क्या होता है, जिसका ज़्यादा यूज होता है, है ना, ये प्यूपा अवस्था से प्राप्त रेशम होता है। और सबसे ज़्यादा मात्रा में रेशम प्राप्त होता है किससे, कोकून अवस्था से प्राप्त होता है, ठीक है। तो ये ला यहाँ पूछा किस अवस्था से रेशम प्राप्त होता है, तो यहाँ लार्वा ऑप्शन में है, है ना, लार्वा यानी कि कैटरपिलर, है ना, लार्वा को एक कैटरपिलर कहा जाता है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कैटरपिलर हो जाएगा, ठीक है। तो ये याद रखना है। अच्छा, भारत में रेशम मुख्यतः कितने प्रकार के होते हैं, तो भारत में चार प्रकार के रेशम प्राप्त होता है, ठीक है। वो कौन सा है, मूंगा, तसर, एरी और मलबरी, है ना। मूंगा, मूंगा, तसर, एरी और मलबरी, ये चार प्रकार है रेशम का भारत में, ठीक है। अच्छा, रेशम कीट का भोजन क्या है, मतलब रेशम क्या खाता है, रेशम जो कीट है उसका भोजन क्या है, तो शहतूत का पत्ता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया, ठीक है। रेशम कीट का भोजन क्या है, शहतूत का पत्ता है, ठीक है। अच्छा, रेशम कीट का पालन क्या कहलाता है, तो रेशम कीट का पालन क्या कहलाता है, तो वो कहलाता है सेरीकल्चर। अब इसी तरह कंफ्यूजन वाला है एपीकल्चर, ठीक है। तो ये क्या है, मधुमक्खी पालन का अध्ययन क्या कहलाता है, एपीकल्चर है, ठीक है। तो ऑप्शन में जब भी क्वेश्चन ये पूछा जाएगा तो एपीकल्चर और सेरीकल्चर दोनों रहेगा, यहाँ कंफ्यूजन हो जाएगा, तो इसको ऐसे याद कर लीजिए। देखिए मधु क्या है, पीते हैं, ठीक है, मधु क्या है, पी लेते हैं, तो वो एपीकल्चर, ऐसे रिलेट कर लीजिए, याद रहेगा, कंफ्यूजन नहीं होगा। मधुमक्खी का जो अध्ययन है वो एपीकल्चर, पी है ना, एपीकल्चर।
और रेशम सेरीकल्चर, रेशम कीट का पालन का अध्ययन सेरीकल्चर होता है, ठीक है। अच्छा, बिहार का रेशम नगरी किसे कहा जाता है? सिल्क सिटी कौन सा है बिहार का? तो भागलपुर को बिहार का सिल्क सिटी कहा जाता है। और रेशम का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? तो कर्नाटक में होता है। याद रखना है, रेशम का सर्वाधिक उत्पादन, रेशम का या तो सोना का सर्वाधिक उत्पादन या कॉफ़ी का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? तो कर्नाटक में होता है, ठीक है, याद रखना है। अच्छा, रेशम का सर्वाधिक उत्पादक देश कौन सा है? तो वो है चीन, ठीक है, ये भी याद रखना है। और एक क्वेश्चन आता है कि भारतीयों के लिए रेशम मार्ग की खोज किसने किया था? तो कनिष्क ने किया था। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना है। भारतीयों के लिए रेशम मार्ग की खोज किसने किया था? तो कनिष्क ने किया था। नेक्स्ट है, प्राकृतिक मोती है, है ना, नेचुरल पियर्ल है, तो इसमें से कौन प्राकृतिक मोती है? तो एक मोलस्का जो है ये प्राकृतिक मोती है ना, मोलस्का प्राकृतिक मोती है, मोलस्का संघ में आता है, जैसे कि सीप, मोती, घोंघा, ऑक्टोपस, ये सब क्या मोलस्का संघ में आता है, ठीक है। और एनिला, एनिलिडा संघ में कौन कौन सा आता है? जोंक और केचुआ, मुख्य रूप से याद रखना है, जोंक और केचुआ किस संघ में आता है? तो एनिलिडा संघ में आता है। और ऑर्थोपोडा संघ में आता है सभी कीट जो है, जैसे बिच्छू, मकड़ी, झींगा, केकड़ा और ये कॉकरोच, मधुमक्खी, ये सब ऑर्थोपोडा संघ में आता है, ठीक है। और इकाइनोडर्मेटा संघ में आता है कौन? तारा मछली, ब्रिटल स्टार और समुद्री खीरा, ये सब इकाइनोडर्मेटा संघ में आता है, ठीक है। जंतु जगत का सबसे बड़ा संघ कौन सा है? तो वो ऑर्थोपोडा संघ है, ठीक है, याद रखना है हमेशा, जंतु जगत का सबसे बड़ा संघ है तो कौन सा? ऑर्थोपोडा संघ है। और पूर्णतः जलीय संघ कौन सा है? तो इकाइनोडर्मेटा, ये पूर्णतः जलीय संघ है, ठीक है। बस इतने यहाँ पर याद रखना है। चलिए नेक्स्ट है, स्तनियों में स्टार्च का पाचन प्रारंभ होता है। तो स्तनियों में, स्तनधारी में स्टार्च का पाचन कहाँ प्रारंभ होता है? तो मुख से ही प्रारंभ होता है, ठीक है। स्टार्च यानी कि कार्बोहाइड्रेट होता है, ठीक है। तो इसका पाचन कहाँ से? तो मुख से ही प्रारंभ होता है। क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जाता है कि कार्बोहाइड्रेट का पाचन शुरू कहाँ से होता है? तो मुंह से होता है, यानी मुख गुहा से होता है, ठीक है। अच्छा, जो लार में है कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है जो कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है? तो एमाइलेस या तो टाइलिन बोलेंगे, ठीक है। टाइलिन एंजाइम जो है या तो एमाइलेस एंजाइम ये कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है, ठीक है। अच्छा, ये तो पूछा गया कि कार्बोहाइड्रेट या तो स्टार्च का पाचन कहाँ मुख गुहा से होता है। प्रोटीन का पाचन शुरू कहाँ से होता है? तो प्रोटीन का पाचन शुरू होता है आमाशय से, ठीक है, याद रखना है। और भोजन का पूर्ण पाचन कहाँ होता है? तो छोटी आंत में होता है। या तो पूछे कि भोजन का अंतिम पाचन कहाँ होता है? तो छोटी आंत में होता है, ठीक है, याद रखना है। अच्छा, पादप में भोजन किस रूप में संग्रहित रहता है? तो स्टार्च के रूप में ही संग्रहित रहता है। और मनुष्य या जानवर में, जंतु में भोजन किस रूप में संग्रहित रहता है? तो ग्लाइकोजन के रूप में संग्रहित रहता है, ये याद रखना है, ठीक है।
ग्लाइकोजन के रूप में संग्रहित रहता है जंतु में, और पादप में स्टोर्च के रूप में संग्रहित रहता है। नेक्स्ट है कि किसने खोज किया कि मलेरिया रोग द्वारा, मलेरिया रोग जो है मच्छर द्वारा संचारित होता है। तो ये किसने खोज किया था कि मलेरिया रोग मच्छर द्वारा संचारित होता है? तो ये खोज किसने किया था? रोनाल्ड रोस ने किया था। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ईजी भी है, कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। तो मलेरिया रोग जो है होता है मच्छर द्वारा, ये खोज किसने किया था? रोनाल्ड रोस ने किया था। ठीक है, अच्छा मलेरिया किस मच्छर के काटने से होता है? तो किस मच्छर के काटने से होता है? तो मादा एनोफिलेज मच्छर काटने से होता है। ठीक है, याद रखना है, मादा एनोफिलेज मच्छर काटने से होता है। अच्छा, मलेरिया के परजीवी वो कौन सा है? मलेरिया के परजीवी है प्ला, प्लाज्मोडियम, है ना, प्लाज्मोडियम। और प्लाज्मोडियम की खोज किसने किया था? तो रोनाल्ड रोस ने किया था। मलेरिया किसके कारण होता है? तो प्रोटोजोआ के कारण होता है। ठीक है, मलेरिया दिवस कब मनाया जाता है? तो 25 अप्रैल को मलेरिया दिवस मनाया जाता है। ठीक है, और इसके ठीक पीछे जाएंगे 24 अप्रैल में तो पंचायती राज दिवस मनाया जाता है, ये भी याद रखना है। अच्छा, भारत में मलेरिया समाप्त करने का लक्ष्य कब तक है? तो 2030 तक है। ठीक है, भारत में मलेशिया मलेरिया है समाप्त करने का लक्ष्य कब तक है? 2030 तक है। चलिए नेक्स्ट है, आम का खाने योग्य भाग है। तो आम का खाने योग्य भाग कौन सा है? तो इस टाइप के प्रश्न पूछा जाता है, तो आपको महत्वपूर्ण चीज़ यहाँ पर क्या है याद रखना चाहिए। ठीक है, जैसे कि आम का खाने योग्य भाग भाग कौन सा है? तो वो है मध्य भित्ति। ठीक है, देखिए होता क्या है, पहले क्या होता है, छिलका होता है, है ना, कोई भी फल का होता है छिलका होता है किसी में, फिर होता है बाह्य फल भित्ति, छिलका को क्या बोलते हैं, बाह्य फल भित्ति, और गुद्दा होता है, गुद्दा को क्या बोलते हैं, तो मध्य फल भित्ति बोलते हैं। और बीज से लगी हुई जो होता है, बीज से लगा हुआ जो सटा हुआ रहता है उसको अंतः फल भित्ति कहा जाता है। ठीक है, तो कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपको याद रखना है, है ना, क्योंकि इस टाइप में पूछा जाता है। तो आम का जो खाने योग्य भाग है क्या है, तो मध्य फल भित्ति खाते हैं ना, छिलका निकाल देते हैं, बाह्य फल भित्ति जो होता है, और गूदा खाते हैं। ठीक है, तो ये मध्य फल भित्ति हो गया। ठीक है, अच्छा सेब का कौन सा भाग खाते हैं? तो सेब का कौन सा भाग खाते हैं? तो पुष्पासन भाग खाते हैं। ठीक है, सेब का पूछे या तो नाशपाती का पुष्पासन भाग खाते हैं उसका। ठीक है, याद रखना है। और अमरूद का क्या है, अमरूद का उसका क्या पूरे खा जाते हैं। ठीक ना, तो वो अमरूद का क्या बोलेंगे, अमरूद या तो अंगूर का फल भित्ति और बीजांडसन। ठीक है, अमरूद, अंगूर या तो टमाटर का, इसका क्या कहते हैं, फल भित्ति और बीजांडसन, यानी कि दोनों ये सब खा जाते हैं। ठीक है, याद रखना है। और पपीता का क्या खाते हैं, तो मध्य फल भित्ति, और नारियल का भ्रूणपोष, है ना, नारियल का क्या खाते हैं, भ्रूणपोष खाते हैं। ठीक है, और केला का मध्य एवं अंतः भित्ति खाते हैं। ठीक है, केला का मध्य एवं अंतः भित्ति। और एक लीची का पूछा जाता है, तो लीची का कौन सा भाग खाते हैं, तो एरिल भाग खाते हैं लीची का। ठीक है, एरिल भाग खाते हैं लीची का। अच्छा, भारत का राष्ट्रीय फल कौन सा है, तो ये आम ही है, है ना। भारत का राष्ट्रीय फल पूछे या तो फलों का राजा कौन है, तो आम है। आम का वैज्ञानिक नाम क्या है, मेंगीफेरा इंडिका, ठीक है, मेंगीफेरा इंडिका। नेक्स्ट है नागफनी के कांटे हैं रूपांतरित, तो ये किसका रूपांतरित है, तना का, जड़ का, पत्ती का या पुष्प का? तो नागफनी का जो है होता है कांटा, ये पत्ती का रूपांतरण है, मालूम ये किसका है, पत्ती का रूपांतरण है, ठीक है। तो एक क्वेश्चन यहाँ से अति महत्वपूर्ण और पूछा जाता है। पहले तो ये याद रख लेना है कि नागफनी के जो कांटे होते हैं वो किसका, पत्ती जो वही है ना, वही कांटे के रूप में बदल जाता है, ठीक है। रेगिस्तान में ये सब पाया जाता है। तो रेगिस्तान में उगने वाले पौधे क्या कहलाता है, तो वो कहलाता है मरुद्भिद, ठीक है, हिंदी में बोलते हैं मरुद्भिद। और कभी ऑप्शन इंग्लिश में भी रहता है तो याद रखना है जीरो फाइट्स कहा जाता है। रेगिस्तान में उगने वाले पौधे को जीरो फाइट्स कहा जाता है और पत्थरों और चट्टानों पर उगने वाले पौधे को लिथोफाइट्स कहा जाता है, ठीक है, याद रखना है। पत्थरों और चट्टानों पर उगने वाले पौधे को लिथोफाइट्स कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घाव का शीघ्रता से भरना हो जाता है वो किस विटामिन से होता है? घाव जल्दी भर जाता है, ये इसमें सहायक होता है विटामिन सी, है ना, सबसे ज़्यादा घाव तेज़ी से भरने में विटामिन सी सहायक होता है, ठीक है, याद रखना है विटामिन सी, ठीक है। अब विटामिन से जितने भी प्रश्न पूछा जाता है सभी यहाँ पर देखेंगे, ठीक है। जैसे विटामिन की खोज किसने किया था, तो कासिमिर फंक ने किया था। विटामिन की खोज कासिमिर फंक ने किया था, ठीक है। और विटामिन की खोज कासिमिर फंक ने किया था। और पूछा जाता है जैसे विटामिन ए की खोज किसने किया है ना, बी की खोज किसने किया, तो विटामिन ए की खोज किया था किसने किया था, विटामिन ए का मेकुलम किया था, विटामिन बी का भी मेकुलम किया था, यानी कि विटामिन की खोज फंक ने और विटामिन ए और बी का खोज मेकुलम ने किया, विटामिन सी का खोज होलकट ने किया था और विटामिन डी का खोज हॉपकिंस ने किया था, ठीक है, याद रखना है। अच्छा, एक क्वेश्चन आता है, दूध में कौन सा विटामिन नहीं पाया जाता है, तो विटामिन सी दूध में नहीं पाया जाता है, ठीक है। ऐसे ही रिलेट कर लीजिए, जैसे देखिए विटामिन सी में क्या एस्कॉर्बिक एसिड होता है ना, ये क्या किस में पाया जाता है, खट्टे फलों में पाया जाता है। तो अगर दूध में अगर विटामिन सी रहता तो क्या दूध खट्टा लगता है ना, मज़ेदार नहीं होता, इसलिए विटामिन सी दूध में नहीं पाया जाता है, ठीक है। अच्छा, जल में घुलनशील विटामिन कौन कौन सा है, तो जल में यानी कि वाटर में, वाटर में बी सी है ना, ये वाटर में घुलनशील है बी सी। और वसा में घुलनशील कौन सा है, तो ए डी ए की, ये वसा में घुलनशील विटामिन है एडेक, ऐसे बोल देना एडेक है ना, ए डी ई के, ये वसा में घुलनशील विटामिन है। अच्छा, स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी से होता है, तो विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है। हार्मोन विटामिन किसे कहा जाता है, तो विटामिन डी को हार्मोन विटामिन कहा जाता है। सुंदरता का विटामिन किसे कहा जाता है, विटामिन ई को सुंदरता का विटामिन कहा जाता है, ठीक है। अब विटामिन का रासायनिक नाम पूछा जाता है तो इसको याद कर लेंगे सबका, जो मुख्य रूप से है उसे याद कर लेंगे। जैसे विटामिन ए और बी है ना, सी, डी और ई और के मुख्य विटामिन है ये। इसका रासायनिक नाम याद करना है। देखिए एक है रेटिनोल, विटामिन ए का नाम क्या है? रेटिनोल। विटामिन बी का नाम क्या है? थायमिन। विटामिन सी का नाम क्या है? एस्कॉर्बिक एसिड। विटामिन डी का नाम क्या है? कैल्सीफेरोल। और विटामिन ई का नाम क्या है? टोकोफेरोल। और विटामिन के का नाम क्या है? फिलोक्विनोन, ठीक है, फिलोक्विनोन विटामिन के का नाम है, ठीक है। इसे याद कैसे रखना है? देखिए इसको याद ऐसे रखिए, हमेशा याद रहेगा। रथ पर, पर को साइलेंट रख लेना, ठीक है। रथ पर एक टॉफी, रथ पर एक टॉफी, रथ से हो गया क्या? देखिए सीरियल से vitamin A B C D E K, ठीक है। तो रथ से हो जाएगा रेटिनॉल और थायमिन, है ना, ए बी, ठीक है। एक रथ पर एक, एक से हो गया एस्कॉर्बिक एसिड और कैल्सीफेरोल, है ना, विटामिन सी का नाम है एस्कॉर्बिक एसिड, विटामिन डी का है कैल्सीफेरोल। टॉफी, तो लास्ट में कौन सा ई और के विटामिन है, टॉफी यानी कि ई का हो गया टोकोफेरोल और विटामिन के का रासायनिक नाम है फिलोक्विनोन, ठीक है। तो ऐसे याद रख लीजिए, रथ पर एक टॉफी, तो ये सभी विटामिन का रासायनिक नाम आपको याद हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? तो रतौंधी होता है, या तो जीरोथेल्मिया रोग भी विटामिन ए की कमी से होता है। रतौंधी के बारे में कई बार पूछा गया, तो याद रखना है रतौंधी किस विटामिन की कमी से होता है, तो विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग होता है, ठीक है। और विटामिन बी की कमी से, बी वन की कमी से बेरी बेरी रोग होता है, है ना। बेरी बेरी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? विटामिन बी वन की कमी से होता है। स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो विटामिन सी की कमी से होता है। और एक आता है क्या, रिकेट्स रोग, जिसे सूखा रोग भी कहा जाता है, तो विटामिन डी की कमी से सूखा रोग होता है। और जनन शक्ति का कम होना यानी कि नपुंसक जो वाली बीमारी है वो किस विटामिन की कमी से होता है? विटामिन ई के कमी से होता है। और रुधिर का स्राव जो होता है होने लगता है, यानी कि रुधिर का पूरा स्राव होने लगता है, वो किस विटामिन की कमी से होता है? तो विटामिन के की कमी से रुधिर का स्राव होता है, ठीक है। इतने सारे चीज़ें याद रखना है, ठीक है। अब विटामिन से कोई भी क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आपसे छूटना नहीं चाहिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, संचित खाद्यान्न की क्षति के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कारक सर्वाधिक उत्तरदायी है? संचित खाद्यान्न, है ना, संचित खाद्यान्न की क्षति के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कारक सर्वाधिक उत्तरदायी है, ठीक है। जैसे कि संचित खाद्यान्न का मतलब है जो चीज़ें रखते हैं, जैसे धान, गेहूँ, मतलब चावल, गेहूँ, ये सब जो सुरक्षित रखते हैं खाद्यान्न, उसके क्षति के लिए सर्वाधिक उत्तरदायी कौन सा है? तो वो कौन सा है मालूम? सबसे ज़्यादा नुकसान या तो ख़राब कर देता है वो है अन्न में नमी की मात्रा। नमी ही जो है जो कि अन्न को ख़राब कर देता है, ठीक है, अनाज को ख़राब कर देता है। ये चीज़ें ध्यान रखना है। नमी, नमी है इसमें सबसे उपयुक्त जो है सर्वाधिक उत्तरदायी है जो नमी की मात्रा, ठीक है। देखिए बीज के अंकुरन के लिए क्या आवश्यक होता है?
तो आर्द्रता, उचित तापमान और ऑक्सीजन, ठीक है, ये आवश्यक होता है, ठीक है। और बीज के अंकुरन के लिए क्या आवश्यक नहीं है? प्रकाश आवश्यक नहीं है, ये ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहाँ से कुछ क्वेश्चन और ये भी आपको याद रखना है, जैसे कि खाद्यान्न से आया तो एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि खाद्य और कृषि संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो इटली में है, ठीक है। इटली कहाँ? रोम के इटली में है, ठीक है। रोम, इटली का रोम में है, ठीक है, रोम में है खाद्य और कृषि संगठन का मुख्यालय। और विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है? तो 16 अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है, ठीक है। और 16 सितंबर को क्या मनाया जाता है? तो ओजोन संरक्षण दिवस मनाया जाता है 16 सितंबर को। विश्व खाद्य दिवस 16 अक्टूबर को मनाया जाता है। अच्छा, हरित क्रांति का संबंध किससे है? तो अनाज की फसल का उत्पादन से संबंधित है, तो ये याद रखना है। नेक्स्ट है कि त्वचा में अतिरिक्त रंजनक का उत्पादन उत्प्रेरित होता है मुख्यतः, तो किससे किससे होता है, ठीक है। तो त्वचा में अतिरिक्त यानी कि एक्स्ट्रा रंजनक यानी कि रंग प्रदान करने वाला का उत्पादन उत्प्रेरित होता है किससे? तो ये किससे होता है मालूम? ये होता है विटामिन के कारण होता है, विटामिन से उत्प्रेरित होता है। देखिए विटामिन क्या है, विटामिन शरीर में ऊर्जा प्रदान नहीं करता, ठीक है, मतलब शरीर है ना, विटामिन से ऊर्जा नहीं मिलती है। विटामिन सिर्फ क्या है, उत्प्रेरक का काम करता है और जैसे कि रोगाणुओं से जो रोगों से रक्षा करता है, ठीक है। तो ये उत्प्रेरक कौन होता है, त्वचा में अतिरिक्त रंग प्रदान करता है कौन, तो उसमें उत्प्रेरक कौन होता है, तो विटामिन ही होता है, ठीक है, विटामिन के कारण होता है, ठीक है, तो ये याद रखना है। और जैसे त्वचा से एक क्वेश्चन और आता है कि मानव त्वचा का रंग किसके कारण होता है, तो मेलानिन के कारण होता है ना, मेलानिन याद रखना है, मेलानिन के कारण ही त्वचा का रंग निर्धारित होता है, किसका रंग कैसा होगा, मेलानिन के कारण ही होता है, त्वचा का रंग होता है, ठीक है। और मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है, तो वो त्वचा ही है, ठीक है। मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग त्वचा है। मानव त्वचा का अध्ययन क्या कहलाता है, तो डर्मेटोलॉजी कहलाता है ना, डर्मेटोलॉजी कहलाता है मानव त्वचा का अध्ययन, ठीक है। और जो त्वचा कैंसर होने की संभावना होती है ना, जैसे कि पराबैंगनी विकिरण से ही, पराबैंगनी किरणों के कारण ही त्वचा कैंसर की संभावना होती है। जैसे कि सूरज से आने वाली खतरनाक पराबैंगनी किरणों को जो आने से, मतलब कि पृथ्वी पर आने से कौन बचाता है, तो ओजोन बताता है ना। ओजोन जो परत होती है वही पराबैंगनी किरणों को बचाती है सूर्य पृथ्वी पर आने से, ठीक है। और ये क्योंकि ये पराबैंगनी किरण से ही त्वचा कैंसर हो जाता है, ठीक है, तो ये याद रखना है। नेक्स्ट है टाइफाइड के संक्रमण में बचाव का सर्वाधिक सुगम उपाय क्या है? तो टाइफाइड के संक्रमण में मतलब संक्रमण ना हो, ठीक है, तो उसका बचाव का सर्वाधिक सुगम उपाय कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा सुगम कौन सा होता है? वो टीकाकरण होता है ना, टीका लगवा लेते हैं सबसे ज़्यादा उपयुक्त, ताकि आप संक्रमित ना हो, ठीक है। तो याद रखना है, देखिए टाइफाइड और हैजा ये सब क्या है, दूषित जल से होता है, है ना, दूषित जल से ये सब बीमारी होती है, ठीक है। और टाइफाइड को ही आंत ज्वर भी कहा जाता है, या तो मियादी बुखार टाइफाइड को ही कहा जाता है, ठीक है। तो टाइफाइड जो है ये किस बैक्टीरिया के कारण होता है? तो साल्मोनेला बैक्टीरिया के कारण होता है। किस बैक्टीरिया के कारण? तो टाइफाइड जो होता है साल्मोनेला बैक्टीरिया के कारण होता है। तो अब यहाँ से एक चीज़ ये भी ध्यान रख लेना ना कि ये किससे होता है, बैक्टीरिया से होता है, ठीक है, साल्मोनेला बैक्टीरिया के कारण होता है। अच्छा, टाइफाइड की जांच के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है? तो बिडाल टेस्ट किया जाता है ना, बिडाल टेस्ट किया जाता है टाइफाइड की जांच के लिए। एड्स की जांच के लिए एलिसा टेस्ट किया जाता है और टीबी की जांच के लिए मॉन्टेक्स टेस्ट किया जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें याद रखना है। नेक्स्ट है कि पाँच वर्ष की आयु में किसी बच्चे को सामान्यतः होते हैं, तो पाँच वर्ष की आयु में कितने दांत होते हैं? तो बीस दांत होते हैं, जिसको कहते हैं दूध के दांत, ठीक है। तो ये बीस दांत पाँच वर्ष के आयु तक के बच्चों में होते हैं, ठीक है। और बीस दांत जो है ये टूट जाता है, फिर दोबारा ये होता है। यानी कि अगर पूछा जाए, अच्छा कि एक सामान्य जैसे कि वयस्क मनुष्य में कितने दांत होते हैं? बत्तीस दांत होता है, ठीक है। लेकिन अगर ये पूछा जाए कि जीवन में कुल कितने दांत होता है, तो ये जो बीस है ना, ये बीस दो बार होता है, यानी कि चालीस हो गया। पहले ऐसे समझिए, देखिए बत्तीस दांत हुआ ना, तो बत्तीस दांत में बीस जो है ये क्या है, बीस निकाल दीजिए पहले, ठीक है। तो कितना बच गया इधर, बारह। ये बीस दो बार होता है, तो कितना हो गया, बीस बीस चालीस और बारह बावन। टोटल कितने दांत होते हैं जीवन में? बावन दांत होते हैं, ठीक है। तो ये भी याद रखना आपको, ठीक है। अच्छा, दांत होता है कितने प्रकार के? तो ये होता है चार प्रकार के, ठीक है। दांत चार प्रकार के होता है, ठीक है, याद रखना है। दांत कितने? चार प्रकार के होता है। एक होता है इंसाइजर, ठीक है, इंसाइजर होता है, एक होता है केनाइन, एक होता है प्रीमोलर और एक होता है मोलर, ठीक है। तो इंसाइजर जो है ये काटने के काम आता है, केनाइन जो है ये फाड़ने के काम आता है, और मोलर, प्रीमोलर और मोलर ये चबाने के लिए काम आता है, ठीक है। जो इंसाइजर है ये दांत कितना होता है, चार दांत होती है नीचे और चार दांत ऊपर, यानी कि टोटल आठ दांत होता है। और केनाइन ये भी टोटल दो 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 ऊपर दो नीचे, यानी चार दांत ये होता है। और प्रीमोलर जो है ये होता है कितना, आठ दांत, और मोलर कितना होता है, ये बारह दांत होता है। टोटल कितना, बत्तीस होना चाहिए ना, बारह आठ बीस, बीस और आठ, अट्ठाईस और चार बत्तीस, है ना, तो बत्तीस दांत टोटल होता है, ठीक है, याद रखना है। अच्छा, मानव शरीर में सबसे कठोर पदार्थ कौन सा है? तो वो एनामेल होता है, जो कि दांत के ऊपर जो वाइट कलर के जो चमकता है वो क्या है, एनामेल है ना, दंत वल्क कहा जाता है हिंदी में। तो एनामेल जो है वो मानव शरीर में सबसे कठोर पदार्थ है, याद रखना है। अच्छा, दांत किसका बना होता है? तो कैल्शियम फॉस्फेट का बना होता है, ये याद रखना है ना, दांत जो है कैल्शियम फॉस्फेट का बना होता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस पौधे में फूल नहीं होते हैं? ठीक है, तो किस पौधे में फूल नहीं होते हैं, इसका आंसर आप कैसे दीजिएगा? देखिए, पादप जगत को क्या दो भागों में बांटा गया है, है ना, एक होता है ओ पुष्पोद्भिद और एक होता है पुष्पोद्भिद, यानी कि ओ पुष्पोद्भिद को बोलते क्या, क्रिप्टो, क्रिप्टोगेमी, और पुष्पोद्भिद यानी कि ये बोला था क्या, फाइनरोगेमी। तो अपुष्पोद्भिद मतलब क्या हो गया, उसमें पुष्प वाले नहीं आएगा, ठीक है, और पुष्पोद्भिद क्या है, पुष्प जिसमें रहेगा, फूल वाले जितने पौधे होंगे उसमें रहता है, ठीक है। जैसे इसको ऐसे समझिए कि पादप जगत को देखिए ऑप्शन में क्या देगा दिया हुआ, किस पौधे में फूल नहीं होते हैं, तो कटहल, गुलर, ऑर्किड और फर्न होता है। फर्न है ना, फर्न नहीं, यहाँ फर्न होना चाहिए, ये यहाँ पे फर्न होगा, नो वाला है ना फर्न, ये एम लिखा है गया मो गलत है, ये फर्न होगा, ठीक है। तो इसको देखिए ऐसे समझिए, पादप जगत को क्या है कि दो भागों में पहले बांटते हैं, अपुष्पोद्भिद और पुष्पोद्भिद, है ना, क्रिप्टोगेमी और फेनेरोगेमी। तो अपुष्पोद्भिद का मतलब क्या होगा, इसके अंतर्गत जितने भी पौधे आएंगे, जितने भी आएंगे ये सभी क्या है, अपुष्प यानी कि पुष्प वाला नहीं होगा। और पुष्पोद्भिद में इसके अंतर्गत जितने भी आएंगे वो फूल वाला होगा, पुष्प वाला होगा। अब अपुष्पोद्भिद को तीन भागों में बांटा गया है, कौन कौन सा, थेलोफाइटा, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा, ठीक है। और थेलोफाइटा के अंतर्गत ये आता है शैवाल, कवक और लाइकेन, ये थेलोफाइटा के अंतर्गत आता है, ठीक है, याद रखना है। थेलोफाइटा के अंतर्गत आ गया शैवाल, कवक और लाइकेन, ठीक है। अब क्या है, ब्रायो, ब्रायोफाइटा के अंतर्गत आता है हॉर्नवर्ट, ब्रायोफाइटा के अंतर्गत आता है हॉर्नवर्ट, लीवरवर्ट और मोसेस। मोसेस ये सब क्या है, फिर समझिए, हॉर्नवर्ट, लीवरवर्ट और मोसेस ये ब्राइटोफाइटा के अंतर्गत आता है, ब्रायोफाइटा के अंतर्गत आता है। और टेरिडोफाइटा के अंतर्गत आता है फर्न, ठीक है, टेरिडोफाइटा के अंतर्गत आता है फर्न जो है ये आता है टेरिडोफाइटा के अंतर्गत। तो फर्न यहाँ पर आया है तो ओ पुष्पोद्भिद में आ गया, यानी फर्न ओ पुष्पोद्भिद है ना, ये पौधा है, ठीक है। तो ये ओ पुष्पोद्भिद हो गया क्या, फर्न। तो फर्न ऑप्शन में है तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फर्न में क्या फूल नहीं होते हैं, फर्न में फूल नहीं होता है, ये याद रखना है, ठीक है। इस तरह समझ गए, फर्न में फूल नहीं होता है।
अगर आगे देखेंगे इसको तो थोड़ा सा इसको भी समझ लीजिए, जैसे कि इसमें क्या है, नग, पुष्पोद्भिद में क्या है, नग्न बीजी में बांटा गया और आवृत बीजी में। नग्न बीजी यानी जिम्नोस्पर्म और आवृत बीजी में आता है, यानी इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, एंजियोस्पर्म। और आवृत बीजी को दो भाग में बांटा गया, एक बीज पत्री और द्विबीज पत्री। तो इसका क्या है आंसर क्या हो गया था, फर्न जो है इसमें क्या है, फूल नहीं होता है, ठीक है, समझ गए। फर्न में क्या है, फर्न जो है ये अपुष्पोद्भिद पौधा है, ठीक है। तो फूल किस में नहीं होंगे, तो इसमें नहीं होगा। बाकी कटहल, गुल्लर और कार्किड में फूल होता है, ठीक है, ये याद रखना है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी टू, एक स्वस्थ व्यक्ति का सामान्य रक्तचाप कितना होता है? तो एक स्वस्थ व्यक्ति का सामान्य रक्तचाप कितना होगा, तो एक सौ बीस बाय अस्सी है, सभी को मालूम है, एक सौ बीस बाय अस्सी। एक सौ बीस यानी कि ये होता है सिस्टोलिक और एक सौ, ये जो अस्सी है ये डाय डायस्टोलिक होता है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। अच्छा, रक्तचाप एक सौ बीस बाय अस्सी हो गया। यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, कौन कौन सा आता है, दो तीन प्रश्न आता है यहाँ से रक्तचाप से, जैसे कि रक्तचाप मापने वाला यंत्र कौन सा है, तो स्फिग्मोमैनोमीटर है। रक्तचाप आता है कि कौन सा हार्मोन रक्तचाप को नियंत्रित करता है, तो बेसोप्रेसिन है ना, बेसोप्रेसिन जो हार्मोन है, वैसोप्रेसिन, बेसोप्रेसिन हार्मोन जो है रक्तचाप को नियंत्रित करता है। और कौन सा ग्रंथि रक्तचाप को नियंत्रित करता है, तो एड्रिनल ग्रंथि यानी कि अधिवृक्क ग्रंथि जिसको बोलते हैं, तो अधिवृक्क ग्रंथि रक्तचाप को नियंत्रित करता है। इंग्लिश में क्या बोलते हैं, एड्रिनल ग्रंथि, ग्रंथि में एड्रिनल ग्रंथि हो जाएगा। और हार्मोन पूछे तो बेसोप्रेसिन हार्मोन जो है रक्तचाप को नियंत्रित करता है। नेक्स्ट है, मानव शरीर में रक्त का थक्का जो है किस विटामिन से जमता है, तो रक्त का थक्का जमता है विटामिन के के कारण जमता है ना, विटामिन के के कारण रक्त का थक्का जमता है, है ना। और रक्त का अस्त्राव जैसे होने लगता है तो किस विटामिन की कमी के कारण, तो विटामिन के की कमी के कारण रक्त का अस्त्राव होने लगता है, तो विटामिन के आवश्यक होता है रक्त का थक्का जमाने के लिए, ठीक है, याद रखना है। अच्छा, यहाँ पर रक्त के बारे में पीछे कई क्वेश्चन आपको इंपॉर्टेंट बताएं, यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको याद रख लेना है, जैसे कि रक्त का थक्का जमने के लिए आवश्यक जो होता है, सहायक होता है, वो अगर पूछे कि विटामिन तो क्या हो गया, अगर पूछे आयन, रक्त का थक्का जमाने में वो कौन सहायक आयन है, तो वो है कैल्शियम आयन, ठीक है, कैल्शियम प्लस आयन ये सहायक है। अगर रक्त का थक्का जाने में कौन सा रक्त आवश्यक है, तो प्लेटलेट्स होता है। कौन सा प्रोटीन आवश्यक है, तो देखिए ऐसे फिर समझिए, विटामिन हो गया ये, आयन पूछे तो ये हो गया, और रक्त पूछे तो क्या प्लेटलेट्स हो गया, है ना, प्लेटलेट्स। अगर पूछे आपको प्रोटीन कि कौन सा प्रोटीन आवश्यक है रक्त का थक्का जमाने में, तो वो कौन सा है, फाइब्रिनोजिन, है ना, फाइब्रिनोजिन प्रोटीन के कारण रक्त का थक्का जमता है, ठीक है। तो ये चारों क्वेश्चन पूछा जाता है, आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। विटामिन पूछे तो विटामिन के के कारण रक्त का थक्का जमता है, आयन में कैल्शियम आयन और रक्त में प्लेटलेट्स और प्रोटीन फाइब्रोनी जोन फाइब्रिनोजिन के कारण रक्त का थक्का जमता है, ठीक है, याद रखना है। अब रही बात ऑप्शन में क्या है, विटामिन डी, विटामिन डी के कमी से कौन सा रोग होता है, रिकेट्स रोग होता है जिसे सूखा रोग कहते हैं। और विटामिन ई के कमी से कौन सा, जनन क्षमता में कमी हो जाती है। और विटामिन सी के कमी से कौन सा रोग होता है, तो स्कर्वी रोग होता है। नेक्स्ट है, बीसीजी का टीका नवजात शिशु को कितने दिन के भीतर लगना चाहिए? तो कितने दिन के भीतर बीसीजी का टीका लगना चाहिए? तो देखिए बीसीजी का टीका है, दो तीन टीका है जो कि जन्म के तुरंत बाद लगाया जाता है। तो बीसीजी का टीका है उसमें से जो कि जन्म के तुरंत बाद लगाया जाता है, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर थ्री, जन्म के तुरंत बाद बीसीजी का टीका। अच्छा, बीसीजी का टीका लगाया जाता है किसके रोकथाम के लिए? तो टीबी के रोकथाम के लिए ना। टीबी कोई बोलते हैं यक्षमा, यक्षमा कोई बोलते हैं तबे तपेदिक, है ना, तीनों एक ही नाम है, टीबी, यक्षमा या तो तपेदिक। इसी की रोकथाम के लिए बीसीजी टीका लगाया जाता है, ठीक है। और टीबी जो बीमारी है वो किस अंग को प्रभावित करता है? तो फेफड़ा को प्रभावित करता है, ये याद रखना है। अच्छा, टीबी किस जीवाणु के कारण होता है? तो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस जीवाणु के कारण होता है। टीबी किस जीवाणु के कारण होता है? तो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस के कारण होता है। टीबी दिवस कब मनाया जाता है? तो 24 मार्च को टीबी दिवस मनाया जाता है, ठीक है। अच्छा, बीसीजी या तो टीबी टीका का खोज किसने किया? तो लियोन कैलमेट और गुएरिन ने किया था। याद रखना इसे कैलमेट और गुएरिन ने किया था। बीसीजी या तो टीबी का टीका की खोज किसने किया? कैलमेट और गुएरिन ने किया था। टीबी और हैजा के लिए आवश्यक जिम्मेदार बैक्टीरिया की खोज रॉबर्ट कोच ने किया था। याद रखना है, टीबी और हैजा के लिए जिम्मेदार बैक्टीरिया की खोज खोज किसने किया था? रॉबर्ट कोच ने किया था, याद रखना है। और टीबी के जांच के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है? तो मॉन्टेक्स टेस्ट किया जाता है ना, मॉन्टेक्स टेस्ट किया जाता है। टीबी की जांच के लिए मॉन्टेक्स टेस्ट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पादप कोशिका जंतु कोशिका से किस प्रकार भिन्न है? तो कई प्रकार से भिन्न है। तो इसमें ऑप्शन में क्या है, सबसे आसान वाला कौन सा है? ये कोशिका भित्ति। पादप कोशिका में जो क्या है, कोशिका भित्ति पाया जाता है, पेड़ की छाल से इसे याद रखना है। और मानव में ये नहीं पाया जाता है, ठीक है, यानी जंतु कोशिका में ये कोशिका भित्ति नहीं पाया जाता है। देखिए पादप कोशिका में क्या है, जो कोशिका भित्ति है किसका बना होता है? सेल्यूलोज से बना होता है। देखिए पादप कोशिका में कोशिका भित्ति होता है, जंतु कोशिका में नहीं होता है, ठीक है। पादप कोशिका की बात करते हैं, और इधर जंतु कोशिका की बात करते हैं, ठीक है। पादप कोशिका में कोशिका भित्ति होता है और जंतु कोशिका में नहीं होता है। पादप कोशिका में लवक होता है जबकि जंतु कोशिका में लवक नहीं होता है। जैसे तारक का जिसको सेंट्रोसोम बोलते हैं, ये पादप कोशिका में सेंट्रोसोम नहीं होता है, जंतु कोशिका में सेंट्रोसोम होता है। क्लोरोप्लास्ट जो है, है ना, क्लोरोप्लास्ट पादप कोशिका में होता है, जंतु कोशिका में क्लोरोप्लास्ट नहीं होता है, ठीक है। तो ये चीज़ें ध्यान रखना, एक बार फिर से समझ लीजिए। देखिए पादप कोशिका में क्या क्या पाया जाता है। देखिए पादप कोशिका में आपको कोशिका भित्ति, लवक, क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है, जबकि ये तीनों जंतु कोशिका में नहीं पाया जाता है। क्या क्या? कोशिका भित्ति, लवक और क्लोरोप्लास्ट जंतु कोशिका में नहीं होता है। पादप कोशिका में सेंट्रोसोम नहीं होता है, लेकिन जंतु कोशिका में सेंट्रोसोम होता है, तारक का जिसको बोलते हैं। तो ठीक है, तो ये ध्यान रखना है दोस्तों। इस तरह से बायोलॉजी से अति महत्वपूर्ण प्रश्नों का पार्ट वन वीडियो होता है समाप्त। और पिछले वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि पुरंदर की संधि कब हुआ था, तो पुरंदर की संधि हुआ था सोलह सौ पैंसठ में, ठीक है। सोलह सौ पैंसठ में पुरंदर की संधि हुआ था, शिवाजी और जयसिंह के बीच हुआ था, ठीक है। और आज का क्वेश्चन है कि पेंसिल में किसका उपयोग होता है, ठीक है। पेंसिल में किसका उपयोग होता है, जैसे कि ऑप्शन में आपका है रहता है ना ग्रेफाइट, चारकोल, सिलिकॉन, फास्फोरस, तो इसमें से बताना है आपको कि पेंसिल में किसका उपयोग होता है, ठीक है। तो दोस्तों एक चीज़ हमेशा याद रखना है कि आपकी मुस्कान एक अनमोल खजाना है, इसे छोटी छोटी बातों में खोने ना दें। पढ़ते रहें, मुस्कुराते रहें। जय हिंद दोस्तों। अधिक से अधिक रिवीजन करते रहें, जितना रिवीजन करेंगे उतना याद होगा, ठीक है। चलिए मिलते।